प्रोपटी शोगी टीम पहुची हुई है आज अजमेरोड इलाके पर जब पहुचते हैं यहाँ पर अपन रहा है आशियाना गुरूप का आमंतरन प्रोजेक्ट दोस्तों आमंतरन प्रोजेक्ट खास तोर पर बनाया जारा है गरहकों की खास वीदा के लिए इससे पहले भी तर पॉपटी शोओ में हमने अशियाना गुरूप के बहुत सारे प्रोजेक्ट दिखाए और इनकी खासियत होती है यहाँ पर कुछ हटके होता है इस वज़ा से अशियाना की प्रोजेक्ट की खास दिमार्ड होती है अब ही हम पहुचे हुए हैं आशियाना गूरुप के आमंदर प्रोजेक्ट में और यह है क्लब हाउस जो जल्द ही बनकर तयार होगा ग्रहकों के लिए आप देख सकते हैं यह जो क्लब हाउस है 25,000 स्क्वार फिट में बनकर तयार हो रहा है आशियाना गूरुप की यह जो पूरा प्रोजेक्ट है 8.3 एकर में बन रहा है जिसमें 25,000 स्क्वार फिट का क्लब हाउस है यही खासियत है आशियाना गूरुप के ग्रहकों की सुविधा का खास ख्याल रखते हैं और इन सब बातों पर जादा बात करने के लिए हमाई साथ मुझूद है इस वक्त अजीज सागवान जी आशियाना के जैपूर सेल्स हैड है सर आपका स्वागत है आप से जानना चाहेंगे क्या और खास सुविधा हैं आपके इस प्रोजेक्ट में सर यह प्रोजेक्ट हमने प्ल्स पाइटेक के साथ में ज्वाइंट वेंचर में बनाया है और यह एक एक्स्क्लूसिव प्रोजेक्ट बनाया है जिसमें की ओल्ली 492 फेमिलीज यहां पे रहेंगी और इट विल बी एडरेस ऑफ सेलेक्ट फ्यू इस टेगलाइन के साथ में हम यहां पे कर रहे हैं और 50 लाग से 1.26 लाग तक के यहां पे यूनिट्स हम बना रहे हैं जिसमें दो फेज अलड़ी हम लॉंज कर चुके हैं जहां पे 228 फेमिली ज ने अलड़ी अपना फ्लैट बुक कर लिया है और अभी यहां पे हमने 224 यूनिट्स के साथ में नया प्रोजेक्ट की अगर बात करें तो एक है यूनिट्स है जो बाकी प्रोजेक्ट्स हमारे शेयर में हैं अन्से एक हमने रिमियम अगर हम कहे तो प्रीमियम क्लब आउस जो 25,000 स्क्वेर फीट में हम बना रहे हैं जिसमें सारी एमिनेटीज रहेंगी इसमें इसमें इंडोर बेडमिंटन कोट बनाया है बिलियर्ड की सुविधा रहेगी किट्स प्ले एरियाज हैं एक्टिविटी रूम्स रहेंगे यहां पर जैसे लेडी जाज कल जैसे हमने सुपर मॉम कॉंचेप्ट चलाया तो उनके लिए जो डिफरेंट एक्टिविटीज करते हैं उनके लिए स्पेस है किसी को कोई अपना फंक्शन करना है उसके लिए पा रहे हैं तो यह तीन साइट से ओपन है ओल शेप में बनाया है और अपने आप में जितने फैमिली हैं उसे साब से नॉर्मली हम 16,000 से 20,000 स्क्वार फिट के कलब बनाते हैं बट यह साड़े 400 फैमिली के लिए 25,000 का यहां पे स्क्वार फिट का बनाया है तो काफी आप यह कह सकते है कि जो पर यूजर जो स्पेस यहां पे है काफी अच्छा मिलेगा यहां पे हमने इंडोर और आउट डोर दोनों ही फैसलिटीज का ध्यान रखा है जैसे बास्केट बोल कोट है किट्स के लिए बार सेंट पिट एरिया बनाए हैं वाटर बोडीज हैं बाहर प यूनीक प्रोजेक्ट इस एरिया का निकल के आ रहा है और लोग काफी अच्छे से इसको एप्रीशेट कर रहे हैं लगबग इसको दो साल हो गया है प्रोजेक्ट को जब हमने पहला फेज लॉंच किया था जिस तरीके से और और पोजिशनिंग इस प्रोजेक्ट की इस मार अब आपने प्लान किया हैं सर ये ग्राउंड फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर के लेयाउट्स हैं इसमें ग्राउंड फ्लोर पे जैसे कि हम देख पा रहे हैं जो इंडोर बैडमिंटन है डबल हाइटेड कोट बनाया है किट्स प्ले एरिया है यहां कैफे की सुवीदा यहां और टॉप फ्लोर पे हमने एक्स्क्लूसिवली टैनिस कोट का प्रोविजन दिया है यहां पे तो लॉन टैनिस का पूरा स्पेस यहां पे दिया हुआ है इस तरीके से यह पूरा और ओरोल क्लब आउस हमारा बन के निकल के आएगा ग्राउंड फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर और अजी जी कब तक कितने फेजिज में और कब तक कंप्लीट हो जाएगा यह काम आपका यह और ओर ओल तीन फेजिज में हम बना रहे हैं इसको और लगबग डेट साल से नहीं कि दिसमबर 23 के आसपास से हम फेज बन का हैंड ओवर करना शुरू कर देंगे और 2025 के एंड त पर मिले यह हमारा प्रियाश रहता है तो उसे के इसाब से हमने सारी तयारिया अपनी कीवी हैं तो दिसमबर 23 से यहां पर जो है मुविन लोगों का शुरू हो जाएगा तो प्रॉपर्टी शो में आज हम बात कर रहे हैं आश्याना अमंतरन प्रोजेक्ट की जो कीपन रहा और यहां की खास बात ये भी है यूएसपी भी है जिसको हम अभी समझते हैं कि वैशाली गांधी पत वैशाली एक्स्टेंशन भी इस प्रोजेक्ट से कनेक्टेड हैं कहां कहां से किस तरह से डेवलेप्मेंट हो रहा है प्रॉपर्टी बजार के अंदर ये देखने वाली यह सर बिल्कुल यह गांधीपत वेस्ट एंड आगे सिर्सी रोड से यह कनेक्ट हो रहा है अगर इस प्रोजेक्ट की अगर हम लोकेशन के इसाब से बात करें जो यह रोड हम देख रहे हैं यह सीधा अपना गांधीपत वेस्ट से उतावा और सिर्सी रोड चला जाएगा त इसके आसपास की अगर हम बात करें तो सारे अच्छे स्कूल जो हैं जैसे हम देख रहे हैं कि यह टीपीएस यहां पे है आगे जैसे यह कंचनकेश्री यह रिस्टोरांट आ गया बाकी और अगर हम अजमेरोड के आसपास जैसे जैश्री पैरिवाल स्कूल है जैवेर यहां से अप्रोचेबल रहेंगे और यहां से आप देख रहे हैं कि जैसे ही हम अजमेरोड से होते हुए सिटी के अंदर की साइड जाते हैं तो अपने हाइवेकिंग रेस्टोरांट है बाकी जैसे अपने मॉल्स हैं और शौपिंग की सारी जगह यहां पे हैं तो जो आप में काफी अच्छी लोकेशन है जिसको वैशाली एक्स्टेंशन भी हम कह रहे हैं वैशाली नगर से किनेक्ट होता हुआ अजमेरोड से अच्छी किनेक्टिविटी है और जिस तरीके से फ्यूचर में यहां सारे रोड्स पे प्रपोज फ्लाइवर हैं और जो ट्रैफ जो है बनके खड़ी होंगी आने वाले वक्त में और कितने फेल्सी हैं यहां का प्रफॉचर मारे फ्लाइवर्स को बताएगे यह सर जो यह जो प्रोजेक्ट है यह 8.3 एकट्स में 9 टावर्स में डिस्ट्रिबूटेड है जो हम यहां पर पॉइंट देख रहे हैं यह हमार टावर 124 कवर कर रहा है जो कि अभी हमने लांच किया है तो टोटल 492 यूनिट्स हैं जिसमें से फेज 12 हम अलड़ी लांच कर चुके हैं और फेज 3 में अभी 224 यूनिट हमने लांच कही हैं जिसमें की काफी अच्छा रिस्पॉंस ग्राकों का आ रहा है और एक हफते में साथ दिन में हमने 57 रिजिस्टेशन यहां पर इस फेज में कर लिये हैं तो वहां पर आपको बहुत सारे सुविधाये भी बिलती हैं ग्रीनरी का काफी खास क्याल रखा गया है यह सर जैसे कि आप आश्याने के प्रोजेक्स देखते हैं वहां पर अपने टावर्स के साथ- काफी खास क्याल रखते हैं जिससे कि अच्छे से लोगों को जो फेसिंग है पाक की मिले और गूमने के लिए अच्छी चीजें हो और एक पाक और जो ओपन स्पेस उसका डवलप करने का में यह भी रहता है कि एक इंडोर और आउट्डोर हम एमनेटीज क्रियेट करते हैं बार स्विंग पूल आप देख रहे होंगे अच्छे वॉक्वेज हैं काफी प्रॉपर सिटिंग एरियाज हम गार्डन में बनाते हैं ताकि हर एज ग्रूप के लोग उसमें इंजॉय कर सकें चाहे सिनियर लोग हैं वो बैटके अपनी चिटचेट कर सकते हैं बच्चों के पाते हैं यहां पर क्योंकि तीन अलग तरीके के यहां पर सेग्मेंट रखे गए हैं प्रोजेक के अदनर टू भी एच के ट्री भी एच के और फोर भी एच के और इन तीनों ही सेग्मेंट्स को हम एक बार लेयाउट के थूरू समझने की कोशिश करेंगे असर्य यह तू जो 1290 स्क्वाइर फीट का है टू बेडरूम ड्राइंग डाइनिंग विद टू वाश्रूम टू बालकनी हमने डिजाइन किया है नॉर्मली हम 1215 से और साड़े 12.2 स्क्वाइर फीट के टू बेडरूम से बनाते हैं बट इस प्रोजेक्ट में जैसे हम बात करने की एक प्र 27 रजिस्टेशन उसमें लगबग 21 से बाइस लोगों ने टू बीज के का इंटर्स हो के है तो पहले के फेजीज में बेडरूम प्लस प्र वाश्रूम का बनाया इसका डिजाइन हमने इस तरीके से बनाया कि एक तो यह वेल वेंटिलेट हो बाकि यह कि टू बालकनी जीज म में बिग बालकनीज हमने दी हैं और तीन बेडरूम विद अटेच वाश्रूम जो की हम प्रॉपर यूज के जिसमें की एक मास्टर बेडरूम किट्स रूम और अपना पेरेंट्स रूम या गेस्ट रूम बनाते हैं एक रूम जो आप देख रहे हैं भार बिल्कुल एंट प्राइवेट एरिया से थोड़ा बाहर है या एक अपने गेस्ट रूम या अधर परपस के लिए यूज कर सकते हैं तो काफी अच्छा ये डिजाइन हमने बनाया है नॉर्मली क्या है कि चार बेडरूम के साथ पहले के प्रोजेक्ट में स्टाफ रूम देते थे जो की सर् साइज है जो ये यूनिट लियाउट से हमने इस तरीके से बनाए कि जो थ्री बेडरूम का है अमने वो शो यूनिट तैयार कर दिया तो लोग वहां पर डारेक्ली फिजिकली उसको देख सकते हैं एक्ट्वल साइज का यूनिट और जिन साइज के आमने शो यूनिट नही बात भी जानते रहेंगे आश्याना के आमन्तरन को और करीब से ब्रेक के बाद स्वागत है आपका दोस्तों ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे और जान रहे थे आश्याना ग्रूप के प्रोजेक्ट को और देख रहे थे मैप और लेयाउट में किस तरह से बनकर त्यार होंगे यहाँ पर फ्लैट्स और अभी हम पहुच चुके हैं फिजिकली सैंपल फ्लैट के अंदर थ्री भी अच्के का यह फ्लैट है और जब आप फ्लैट में पहुचते हैं और आप देखते हैं तो सबसे जरूरी चीजे यह होती है कि कितना स्पेशियस है कितना खुला है किस तरह से डिजाइन हुआ है किस तरह का आर्किटेक्ट है और किस तरह से यहाँ पर आने वाले वक्त में चार सो से जादा फैमिली रहा रहने आई गी तो जब हम पहुचते हैं थ्री बी अच्के के इस फ पेशियस है आप देख सकते हैं यह आशियाना आमंतरन का 3BHK सेंपल फ्लैट साथ में ही यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कोई 3BHK का जब फ्लैट होता है तो गरहाकों की एक्सपेक्टेशन यह होती है कि जब वो यहाँ पर रहने आए तो एक अच्छी खासी फैमिली जो है अराम से रह सके जिसमें बच्चे भी आगए जो है पैरेंट्स भी आगए और अगर कोई एल्डर जो सदस से है फैमिली का वो भी अराम से रह सके तो 3BHK के इस एक्सपेक्टेशन में कितना पूरा कर रहा है आमंतरन का इस सेल्स 3BHK का जो यह प्रोजेक्ट है वो हम ईकर इता है जो कि काफी हुबशूरत लग रहा है जनरली ठोड़ा सा आगे या पीछे किचिन का स्पेस होता है लेकिन इस तरहिंगी का बंशेर किया गया है क्या कि कि च्चिन सबसे इंपोर्टेंट एरिया होता है जब भी आप किसी घर में जाते हैं तो किचिन सबसेmas से आव, खास तोर पे बात है कि जबय माश्याना के प्रोजेक्ट्स पे पाउस्ते हैं, तो जो जाते हैं कि इनका जो architect है, इनका जो design है वो काफी unique होता है और वो काफी practical होता है, क्योएं कि practical होना जादा क्कुर्च्टीक्ट होना इंपोर्टेंच है। आप प्रोज-, कई प्रोजेक्स में हम जब जाते हैं तो हम यह देखते हैं कि वहाँ पर कुछ जादा उसमें एड़ाउन कर देते हैं जो कि वह प्रैक्टिकल नहीं रहता तो सबसे इंपोर्टेंट चीज यह कि आप कितना जब आप जिंदगी रोज मर्रा की जिंदगी के अंदर आप देख साथ में किचेन में भी हमें खिडिका नजर आ रही है तो यह काफी एक अच्छा कॉंसेप्ट है थ्री बीच के ऐसा साइज होता है जिसके अंदर आपको चौदा सो से लेके पंदरा सो सोला सो सत्रा सो स्क्वार फिट तक के फ्लैट्स अलग अलग वराइटी जी मिलते हैं यहां पर एक कॉमन वाश्डूम भी रखा गया है गैलरी जो आप डाइनिंग अरिया से निकल कर आते हैं तो यहां पर एक गैलरी के बीच में ही यहां पर एक वाश्डूम दिया गया है वाश्रूम की खासीत यहां पर इसलीव भी जरूवत है क्योंकि अगर कोई गैस आता और उसको common washroom यूज करना है तो यहां पर आकर यूज करने और घर का जो अंदर का हिस्सा है वहां पर उसको आने की जरूत ना पड़े यहां पर एक bedroom नजर आ रहा है बैटरूम के साथ ही यहां पर एक बार फिर एक बड़ी विंडो दी गई है क्योंकि यहां पर जो एरिया है पूरा चारो तरफ से खुला हुआ है ऐसे में इस विंडो की एक अलग जरूत भी थी और खासियत भी थी तो आशियाना का यह जो 3BHK है उसका यह पहला 1BHK पहला बैटरूम हमने यहां पर विजिट किया साथ में आप इस तरह की यहां पर बुडन वग भी करवा सकते हैं सेंपल फ्लैट के अंदर बिल्डर आपको बेस्ट पॉसिबल जरूरत आप किस तरीके से यूज कर सकते हो किस तरीके का आर्किडेट कर सकते हो वो आपको एक आईडिया दे देता है अब आपके ओपर निर्बर करता है कि आप ऐसा क्या आइसा आर्किडेट करवाना चाहते से थोड़ा सा वड़ा है, जो गिए अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पर अच्छे से एक अलमीरा रख सकते हैं बैट के अंदर साइड में टेबिल्स रख सकते हैं और मास्टर बैडरूमके сाथ यहां पर अटेच लेट बात भी है जो कि पहले बीच की में नहीं था तो वो एक अलग इसका यूएस पी हो गया साथ में यहां पर एक बालकनी है बालकनी बहुत जरूरी होती है किसी भी अपार्टमेंट के अंदर तो जिस तरीके से हमने सेंपल फ्लैट्स देखे थे मैप ल प्रोजेक्ट करना चाहते हैं आप खोशिश कर रहे हैं तो यह जरूर देखेंगो इसकी प्रोफाइल कैसी है और कितने वह प्रोजेक्ट पहले डिलीवर कर चुका है तो डिलिवरेंस बहुत इंपोर्टेंट है, यह किट्स रूम जो कि हम कहेंगे 3BH के फ्लेट का यह थर्ड रूम जो कि इनोंने किट्स रूम में डेवलेप किया है, बच्चे बहुत शरारती होते हैं और साथ में उनके लिए उसी तरीके की यहां पे कलर, पैंट वगेरा किय जाए गया है, एक आइडिया बिल्डर दे देता है कि किस तरह से आप अपने फ्लेट को डिजाइन करते हो, एक बाद फिर हमारे साथ अजीज जी आ चुके है, थोड़ा सा समझाएंगे हमें फ्लेट को लेकर के इसकी जो खासियत है, हम तीनों बैटरूम देख चुके हैं, और खास बात हमें ये नजर आ रहे है कि आपने काफी ट्रेक्टिकल फ्लेट बनाया है कि स्पेस के अकॉर्डिंगली कितनी चाहिए होती है, एक फैमिली को रहने के और आप क्या बताना चाहिए है, ये जो फ्लेट है, ये 1665 स्कुर फीट, 1665 स्कुर फीट का सूपर प्रेट हो जाते थे, आज कल जैसे वर्क फ्रोम हॉम एक कंबल्शन नी मैं कहूंगा कि चोईस की तरीके से डवलप होके आया है, तो जिन लोगों के साथ में पेरेंट्स हैं या एलडरली लोग हैं उन लोगों के लिए तो ये एक सफिशेंट साइज है, बट नुकलियर फ केटेगरी में ये यूनिट है जो हमने किया हुआ है और इसमें अगर इसको इंटीरियर के साथ में जाते हैं तो ये 90 से 95 लेक के करीब उनको विद आल चार्जिज इन एवरीटिंग ये पड़ जाए है, अजमेरोड इलाके पर और जान रही है, यहां के रियल इस्टेट ब बजार की की बहुत तेजी से डेवलेप हो रहा है, और डेवलेप होते हैं ये इस्ट बजार में गराकों को अच्छा खासा फाइदा हो रहा है, और यही सब जानने के लिए जब हम पहुचे एजमेरोड इलाके पर तो आशियाना गुरुप का ये प्रोजेक्ट हमें खासा पसंद आया, और उसकी वजा भी बहुत सारी है, अब यहां मौझूद है 25,000 स्क्वार फीट के क्लब हाउस की इछत पर जहां पर आने वाले समय में टैनिस कोट बनेगा, और यहां से दिख रही हैं हमें अलग-अलग फेजिज में बन रही बिल्डिंग्स इमारते, जो की जल्द ही बनकर तियार हो जाएंगे, एक बाद फिर हमारे साथ मौझूद है अजीजी, अजीजी थोड़ा सा और डिस्क्राइब किजी हमारे वीवर्स को किस तरह यह फेजिज में कम्पीट हो रहा है, किस तरह बिल्डिंग्स बन रही हैं, और क्या खास ख्याल रखा जा है, क्योंकि देखिए, बिल्डिंग बन जाती है, लेकिन बनने के बाद में कई बार कस्टुमर्स को यह परिशानी आती है, कि दो साल बाद, प्रीं साल बाद, मैंटिनेंस को लेकर बहुत प्रॉब्लम हो दिये, तो उसको लेकर आम दो जानना चाहेंगे, इस में सर जिस त परकाव भी प्रोजेक्ट का हम देखते हैं, हमारी नाउस टीम है, जो आश्याना मेंटेनेंस सर्विसीज लेल पी है, जो कि ख्याल रखती है, तो इस प्रोजेक्ट में भी मेंटेनेंस उसी तरीके से रहेगा, और एक यह कि फोरेवर केर का जो हमारा कमिट्मेंट है, ब्र करते हैं, अपनी सुविधाओं को कस्टमर के जो अपने इंपूट्स होते हैं, उनके अकॉर्डिंग ली, तो हमने यहां पे काफी अच्छा जैसे क्लब आउस में काफी सारी इंप्रूमेंट करी हैं, हमने जैसे नॉमली जो एक्टिविटी एरिया हमने एड किया है, जो प इंपने में, स्पेसिफिकेशन्स और डिजाइन की भी बात करें, तो यहां पे युनीक है, बच्चों की सेफटी के इसाब से जैसे सेफटी हें ड्रेल्स हमने यह आ दिये हैं, स्पेसिफिकेशन्स में टाइलों के साइज हमने यहां बढ़े किये हैं, इन्टू पॉइंट इन्टू पॉइंट टू पॉइंट फिट की लपाटो टाइल से यहां पर यूज कर रहे हैं, बाकि जो सेनेटरी फिटिंग्स और अदर फिनिशिंग हैं वो भी हमने यहां पे इंप्रूव की हैं, जो बाकि प्रोजेक्ट में हम करते वे आ रहे हैं, तो काफी अप्ग्रे इन्टिड यह जो पूरा एरिया है, यहां पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है, और अपॉर्चुनिटीज के साथ में आपको जब भी इन्वेस्मेंट करना है, या आपको अपना सपनों का आशियाना खरीदना है, तो आपको कुछ गुरू ग्यान हमेशा याद रखन इन्फरास्ट्रक्चर कैसा है, किस तरह से बिल्डर की प्रोफाइल है, पुराने कितने प्रोजेक्स उसने तयार किये हैं, और किस तरह की डिलिवरेंस है, और अगर यह सब चीजों का आप ख्याल रखते हैं, तो आप अपने सपनों का आशियाना पाने में काम्याब हैं, फिलहाल वक्त तो चला है The Property Show में अलविदा कहने का इसी वादे के साथ अगले सब्ता फिर हाजिर होंगे किसी और इलाके किसी और प्रोजेक्ट पे जहां पर हो सके आपका सपनों का आशिया ना पाने का सपना पूरा तब तक के लिए दीजिए इजाज़त The Property Show की पूरी टीम आपका सब्सक्राइब करता है